Fluxion wifi pen testing के लिए एक काफ़ी पावरफुल टूल मैंने अपने चैनल के शुरुआती दिनों में इसके ऊपर वीडियो बनाया हुआ भी था। आपने वो वीडियो देखा भी होगा, पर इसको काफ़ी टाइम हो चुका है और इसमें बहुत कुछ अपडेट भी हो गया है और ये वीडियो काफ़ी पहले डिलीट भी हो चुका था। तो आप लोगों की रिक्वेस्ट पर मैं फिर से fluxion टूल के ऊपर वीडियो लेकर आया हूँ। तो आइए स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि अब ये टूल किस तरह से वर्क करता है और कैसे हैकर्स इसकी मदद से wifi को हैक कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनिल और आप सभी देख रहे हैं TechChip YouTube channel. Fluxion tool, जिसमें आपको wifi पेन टेस्टिंग के लिए कई सारे Features मिल जाते हैं, जैसे कि rogue AP, evil twin, wifi jamming, handshake capturing आदि। Fluxion टूल का सही से यूज़ करने के लिए आपको wifi पेन टेस्टिंग के लिए कैपेबल wifi adapter की भी ज़रूरत पड़ेगी। इसके लिए एक नहीं बल्कि दो wifi adapter की ज़रूरत पड़ेगी, तभी आप इसका सही से यूज़ कर पाएंगे। मैं इसके लिए ये दो wifi adapter का यूज़ कर रहा हूँ, एक है panda का P A U zero six और दूसरा tp-link का A C six hundred Archer T two U plus. इन दोनों अडेप्टर्स के रिव्यू वीडियो मैंने अपने चैनल पर डाले हुए हैं, आप इनको चेक कर सकते हैं कि ये अडेप्टर्स किस तरह से वर्क करते हैं। ये जो tp-link का अडेप्टर है ये नॉर्मली काली पर वर्क नहीं करेगा, तो इसका ड्राइवर Kali Linux पर कैसे इंस्टॉल करते हैं, कैसे इसके अंदर मॉनिटर मोड को इनेबल करते हैं और कैसे इसकी मदद से फाइव गीगाहर्ट्ज़ वाले wifi नेटवर्क को पेनेट्रेट किया जा सकता है, वो सब मैंने इस वीडियो में बताया हुआ है। तो आप इसके लिए इस वीडियो को जरूर चेक कर लीजिएगा। और मैं इस वीडियो में tp-link का ही ज़्यादा यूज़ करूंगा, जिससे कि यहाँ पर ये और भी टेस्ट हो जाएगा कि ये यहाँ पर wifi पेन टेस्टिंग में कितना खरा उतरता है। तो मैं यहाँ पर इन्हीं दोनों wifi adapter का यूज़ करूँगा और इनको मैंने अपने सिस्टम से कनेक्ट कर लिया है। तो आइए देखते हैं कि अभी fluxion टूल Kali Linux पर किस तरह से वर्क करेगा। पर वीडियो को शुरू करने से पहले एक बहुत ही ज़रूरी बात, ये वीडियो केवल एजुकेशन पर्पज़ के लिए ही है कि wifi पेन टेस्टिंग कैसे की जा सकती है। बिना परमिशन के किसी के wifi पर इस तरह के टेस्ट करना पूरी तरह से इलीगल है। मैं ये पूरा डेमो अपने ही wifi पर दिखाऊंगा, जो कि पूरी तरह से मेरे कंट्रोल में ही है, तो आप इस बात का यहाँ पर खास ध्यान रखें। तो सबसे पहले हम यहाँ पर fluxion टूल को अपने सिस्टम पर क्लोन करेंगे। तो मैं इसको अपने डेस्कटॉप पर ही क्लोन करूंगा। तो मैं अपने डेस्कटॉप पर आ चुका हूं। उसके बाद आप यहाँ पर कमांड लगा दीजिए गिट क्लोन, और जो आपने यूआरएल कॉपी किया है उसको आप यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। उसके बाद fluxion टूल आपके डेस्कटॉप पर क्लोन हो जाएगा। इस टूल को रन कराने के लिए हमें और भी कई सारे टूल्स की ज़रूरत पड़ेगी, तभी यहाँ पर ये टूल वर्क कर पाएगा। तो वो सारे टूल भी यहाँ पर ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो जाएंगे। कैसे, वो हम अभी आगे देखेंगे। तो अभी यहाँ पर ये टूल क्लोन हो चुका है। क्लोन होने के बाद आप इस फोल्डर के अंदर आ जाइए। तो आपको यहाँ पर एक स्क्रिप्ट मिल जाएगी fluxion डॉट एस एच। आप यहाँ पर इसकी मदद से fluxion टूल को लॉन्च करा सकते हैं। पर आप जब इसको पहली बार अपने सिस्टम पर स्टार्ट करेंगे तो आपको यहाँ पर हाइफन आई ऑप्शन का यूज़ करना होगा, ताकि यहाँ पर आपके सिस्टम के अंदर जो भी मिसिंग पैकेजेस हैं वो यहाँ पर ऑटोमेटिक ही इंस्टॉल हो जाएंगे। और आपको इस स्क्रिप्ट को सूडो के साथ ही रन कराना होगा, नॉर्मली ये वर्क नहीं करेगी।
अभी आप देख सकते हैं यहाँ पर ये टूल रन हो रहा है और यहाँ पर ये चेक कर रहा है कि मेरे सिस्टम के अंदर कौन कौन से पैकेज इंस्टॉल हैं। तो यहाँ पर जो भी पैकेज मिसिंग होंगे वो यहाँ पर ऑटोमेटिक ही इंस्टॉल हो जाएंगे। तो ये सारे पैकेजेस मेरे सिस्टम के अंदर पहले से इंस्टॉल हैं। जब यहाँ पर ये सारे टूल आपके सिस्टम पर इंस्टॉल हो जाएंगे उसके बाद यहाँ पर ये टूल स्टार्ट हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा कि आप यहाँ पर कौन सी लैंग्वेज का यूज़ करना चाहते हैं। यहाँ पर अलग अलग कंट्रीज़ की कई सारी लैंग्वेजेस दे रखी हैं, तो हम यहाँ पर यूज़ करेंगे इंग्लिश का, जो कि मौजूद है पाँचवें नंबर पर। तो मैं टाइप कर दिया फाइव। उसके बाद आपको यहाँ पर ये दो तरह के अटैक मिलेंगे, एक कैप्टिव पोर्टल और दूसरा Handshake snooper. तो पहले हम यहाँ पर Handshake को कैप्चर करेंगे और जो Handshake हमने कैप्चर किया है उसके पासवर्ड को रिकवर करने के लिए हम यहाँ पर evil twin अटैक का यूज़ करेंगे। तो पहले यहाँ पर मैं दूसरा नंबर वाला अटैक स्टार्ट करूँगा Handshake snooper. तो मैं टाइप कर दिया टू। उसके बाद आपको यहाँ पर आपका wifi इंटरफेस सेलेक्ट करना होगा कि आप यहाँ पर कौन से इंटरफेस का यूज़ करना चाहते हैं। आप देख सकते हैं मेरे यहाँ पर दोनों अडेप्टर शो हो रहे हैं। तो मैं यहाँ पर Handshake कैप्चरिंग के लिए tp-link वाले अडेप्टर का ही यूज़ करूँगा। Handshake कैप्चर के लिए हमें यहाँ पर दो अडेप्टर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मैंने टाइप कर दिया वन। उसके बाद आपने यहाँ पर जो भी इंटरफेस सेलेक्ट किया है उसके अंदर मॉनिटर मोड इनेबल हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पर सेलेक्ट कीजिए कि आप यहाँ पर कौन से चैनल को मॉनिटर करना चाहते हैं और कौन सी फ्रिक्वेंसी पर। आप यहाँ पर 2.4 गीगाहर्ट्ज़, 5 गीगाहर्ट्ज़ या दोनों फ्रिक्वेंसीज़ पर सारे चैनल्स को मॉनिटर कर सकते हैं या कोई स्पेसिफाइड चैनल को आप यहाँ पर मॉनिटर कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं सारे चैनल को ही मॉनिटर करूँगा 2.4 गीगाहर्ट्ज़ और 5 गीगाहर्ट्ज़ वाले। तो मैं टाइप कर दिया थ्री। उसके बाद यहाँ पर ये आपके आसपास के wifi के नेटवर्क को सर्च करेगा और जो भी आपके आसपास के wifi रेंज में होंगे उनकी लिस्ट यहाँ पर आती जाएगी। और जैसे ही आपको यहाँ पर आपका टारगेट मिल जाता है तो आप इस विंडो को कंट्रोल सी की मदद से बंद कर दीजिए। फिर आपके यहाँ पर जो भी टारगेट सेलेक्ट हुए हैं उन सभी की लिस्ट यहाँ पर आ जाएगी। और आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे आसपास के wifi की लिस्ट आ चुकी है। तो इसके अंदर मेरा टारगेट मौजूद है। यहाँ पर मैं अपने ही wifi को सिलेक्ट करूँगा जो कि चार नंबर पर है। आप यहाँ पर wifi की क्वालिटी देख सकते हैं कि यहाँ पर सिग्नल्स कितने स्ट्रॉन्ग है, या टारगेट wifi कौन से चैनल पर रन हो रहा है, कौन सी सिक्योरिटी का यहाँ पर यूज़ हो रहा है, वो सब आप यहाँ से जान पाएंगे। तो यहाँ पर मैंने अपने wifi को सिलेक्ट कर लिया है जो कि चार नंबर पर है। फिर आप यहाँ पर सेलेक्ट कीजिए कि आप यहाँ पर टारगेट ट्रैकिंग के लिए कौन से इंटरफेस का यूज़ करना चाहते हैं। तो मैं इस पूरे अटैक के लिए केवल tp-link का ही यूज़ करूँगा। तो मैंने फिर से टाइप कर दिया वन। अब इसके बाद आप यहाँ पर मेथड चूज़ कीजिए कि आप यहाँ पर डी ऑथेंटिकेशन के लिए कौन सा मेथड यूज़ करना चाहते हैं, एयर ई प्ले या एम डी के फोर। वैसे यहाँ पर एम डी के फोर बेस्ट है, पर यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ टू एयर ई प्ले। उसके बाद आप यहाँ पर चूज़ कीजिए कि आप यहाँ पर मॉनिटरिंग और wifi जैमिंग के लिए कौन सा इंटरफेस यूज़ करना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं tp-link का ही यूज़ कर रहा हूँ, तो मैंने फिर से टाइप कर दिया वन। फिर इसके बाद आप यहाँ पर वेरिफिकेशन मेथड चूज़ कीजिए कि आप यहाँ पर हैशेस को किस तरह से वेरीफाई करना चाहेंगे, एयर क्रैक एन जी की मदद से या काउ पैटी की मदद से। तो यहाँ पर काउ पैटी बेस्ट है, तो मैं टाइप कर दिया टू। उसके बाद आप यहाँ पर टाइम सेट कीजिए कि यहाँ पर वेरीफायर Handshake को कितने समय बाद चेक करे, तो वो आप टाइम यहाँ पर सेट कर दीजिए। मैंने यहाँ पर सेट कर लिया वन, जो कि तीस सेकंड के अंतराल में Handshake को चेक करेगा।
फिर आप यहाँ पर उसके बाद चूज़ कीजिए कि यहाँ पर वेरिफिकेशन किस तरह से होना चाहिए। तो इसके लिए आपको यहाँ पर दो तरह के ऑप्शन मिल जाएंगे। तो यहाँ पर मैं ये दूसरा वाला ऑप्शन ही सेट करूँगा जो कि इसके रिकमेंड में दे रखा है। तो मैं टाइप कर दिया टू। यदि आपके सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन काफ़ी बढ़िया है तो आप ये पहला वाला ऑप्शन भी सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर अटैक स्टार्ट हो जाएगा। जो भी आपने यहाँ पर टारगेट को सेलेक्ट किया है वहाँ पर डी ऑथेंटिकेट पैकेट भेजे जाएंगे, उस wifi को जैम किया जाएगा, जिससे कि उस नेटवर्क पर जो भी डिवाइस कनेक्ट हैं वो वहाँ पर डिस्कनेक्ट होने लग जाएंगी। और जैसे ही कोई डिवाइस उसे रिकनेक्ट करने की कोशिश करेगी तो यहाँ पर Handshake कैप्चर हो जाएगा। जैसे कि आप मेरे मोबाइल की स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पर ये मेरे wifi नेटवर्क से बार बार रिकनेक्ट हो रहा है। इसी बीच यहाँ पर Handshake भी कैप्चर हो जाएगा और आप स्क्रीन पर देख सकते हैं यहाँ पर Handshake कैप्चर हो चुका है। Handshake कैप्चर होने के बाद यहाँ पर ये दो विंडोज़ क्लोज हो जाएंगी। इस लॉग वाली विंडो पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर Handshake सक्सेसफुली कैप्चर हो चुका है। यहाँ पर जो भी Handshake कैप्चर हुआ है वो आपको fluxion फोल्डर के अंदर ही मिल जाएगा। इसके लिए आपको जाना होगा fluxion के अंदर, अटैक्स के अंदर। यहाँ पर आपको दो फोल्डर मिलेंगे अटैक्स के हिसाब से। तो हम यहाँ पर जाएंगे Handshake snooper के अंदर। इसके बाद आप जाइए Handshake फोल्डर के अंदर। तो यहाँ पर जो भी Handshake कैप्चर हुआ है वो यहाँ पर शो हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे टारगेट wifi का Handshake कैप्चर हो चुका है। अभी हम यहाँ पर Handshake फाइल के पासवर्ड को evil twin अटैक की मदद से निकालेंगे। तो मैं टाइप कर दिया वन दूसरे अटैक को सिलेक्ट करने के लिए। अभी यहाँ पर मैं ये पहला वाला अटैक सेलेक्ट करूँगा। आप देख सकते हैं जो हमने टारगेट सेलेक्ट किया हुआ है वो यहाँ पर ऊपर शो हो रहा है। यदि आप इसको कंटिन्यू करना चाहते हैं तो यस कर दीजिए। तो हमारा टारगेट यही है, उसको यहाँ पर मैंने यस कर दिया है। उसके बाद आप यहाँ पर टारगेट ट्रैकिंग के लिए अपना wifi इंटरफेस सेलेक्ट कीजिए। तो इस बार यहाँ पर मैं अपने panda adapter को यूज़ करूँगा। तो इसके लिए यहाँ पर मैं टाइप कर दिया टू। उसके बाद यहाँ पर इस इंटरफेस पर मॉनिटर मोड एनेबल हो जाएगा। फिर आप यहाँ पर चूज़ कीजिए कि आप यहाँ पर wifi जैमिंग के लिए कौन सा इंटरफेस यूज़ करना चाहते हैं। तो इसके लिए भी यहाँ पर मैं panda adapter का ही यूज़ करूँगा। tp-link adapter का मैं यूज़ फेक एक्सेस पॉइंट बनाने के लिए करूँगा। तो मैंने टाइप कर दिया टू। उसके बाद आप चूज़ कीजिए कि आप एक्सेस पॉइंट के लिए कौन से इंटरफेस का यूज़ करना चाहते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर मैं tp-link का यूज़ करूँगा। तो इसके लिए यहाँ पर मैं टाइप कर दिया टू। फिर आप यहाँ पर चूज़ कीजिए कि आप यहाँ पर डी ऑथेंटिकेशन के लिए कौन सा मेथड यूज़ करना चाहते हैं, M D K four, air replay या एम डी के थ्री। तो यहाँ पर मैं एम डी के थ्री का यूज़ करूँगा जो कि काफ़ी सही तरह से वर्क करता है। तो मैं टाइप कर दिया थ्री। उसके बाद आप यहाँ पर सेलेक्ट कीजिए कि आप यहाँ पर एक्सेस पॉइंट सर्विस के लिए कौन से मेथड का यूज़ करना चाहते हैं, होस्ट ए पी डी का या एयर बेस एन जी का। तो इसके लिए होस्ट ए पी डी बेस्ट है, तो मैं टाइप कर दिया वन। उसके बाद आप यहाँ पर अपने पासवर्ड वेरिफिकेशन मेथड को चूज़ कीजिए कि आप पासवर्ड को वेरीफाई करने के लिए कौन सा मेथड यूज़ करना चाहेंगे, काउपैटी या एयर क्रैक एन जी का। तो इसके लिए काउपैटी बेस्ट रहेगा, तो मैं टाइप कर दिया वन। अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो हमारा टारगेट एक्सेस पॉइंट है उसके एक्सेस यहाँ पर फाउंड हो चुके हैं। जो हमने Handshake कैप्चर किए थे वो यहाँ पर डिटेक्ट हो गया है। यदि आप इसी का यूज़ करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर वन टाइप कर दीजिए। यदि आपका Handshake किसी दूसरे पाथ पर सेव है तो आप यहाँ पर दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट करके अपने पाथ को सेट कर सकते हैं। यहाँ पर भी आपकी Handshake फाइल सेव है।
तो इसके लिए यहाँ पर मैं पहला वाला ऑप्शन ही सेलेक्ट करूँगा। तो मैंने टाइप कर दिया वन। उसके बाद आप यहाँ पर सेट कीजिए हैश वेरिफिकेशन मेथड को कि आप यहाँ पर Handshake के हैशेस को कौन से मेथड से वेरीफाई करना चाहते हैं। तो उसके लिए भी यहाँ पर मैं यूज़ करूँगा काउ पैटी का और आप देख सकते हैं यहाँ पर Handshake के हैशेस वेरीफाई हो चुके हैं। फिर यहाँ पर ये आपसे पूछेगा कि आप यहाँ पर पोर्टल के लिए एसएसएल सर्टिफिकेट क्रिएट करना चाहते हैं या उसको डिसेबल रखना चाहते हैं, तो आप उसको अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं एसएसएल सर्टिफिकेट को क्रिएट कर देता हूँ। तो उसके लिए टाइप कीजिए वन। उसके बाद यहाँ पर एसएसएल सर्टिफिकेट क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पर सेलेक्ट कीजिए कि यहाँ पर जो फेक एक्सेस पॉइंट क्रिएट होगा उसकी आप इंटरनेट कनेक्टिविटी कैसी रखना चाहते हैं, डिस्कनेक्टेड या एमुलेटेड। तो यहाँ पर मैं इसको डिस्कनेक्टेड ही रखूँगा। तो मैं टाइप कर दिया वन। उसके बाद इंटर प्रेस कीजिए। फिर आपको यहाँ पर पोर्टल को क्रिएट करने के लिए कई सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। ये देखिए यहाँ पर सेवेंटी एट ऑप्शन मौजूद हैं। आप यहाँ पर अलग राउटर के हिसाब से पोर्टल को क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं यूज़ करूँगा tp-link वाले पोर्टल का और इसके लिए भी आपको यहाँ पर अलग अलग लैंग्वेज मिल जाएंगी कि आप यहाँ पर पोर्टल को कौन सी लैंग्वेज में क्रिएट करना चाहते हैं। तो इसको मैं इंग्लिश में ही क्रिएट करूँगा। तो मैं टाइप कर दिया 68। उसके बाद इंटर प्रेस कर दीजिए। उसके बाद यहाँ पर ये पोर्टल क्रिएट हो जाएगा। तो यहाँ पर ये अटैक स्टार्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी सारी विंडोज़ ओपन हो चुकी हैं जो कि अलग अलग काम करेंगी। जो हमने यहाँ पर टारगेट सेलेक्ट किया है उसी नाम से यहाँ पर एक और एक्सेस पॉइंट क्रिएट हो जाएगा और जो ओरिजिनल एक्सेस पॉइंट है उस पर wifi जैमिंग अटैक स्टार्ट रहेगा। तो जो भी डिवाइस उससे कनेक्ट रहेंगी वो वहाँ से डिस्कनेक्ट होने लग जाएंगी और जैसे ही यूज़र जो हमने फेक एपी क्रिएट किया है उससे कनेक्ट करेगा तो यहाँ पर एक पोर्टल ओपन होगा जो कि एक फेक फर्मवेयर अपडेट की तरह एक्ट करेगा। जैसे कि आप मेरे स्क्रीन पर देख सकते हैं यहाँ पर पोर्टल ओपन हो चुका है जो कि फर्मवेयर अपडेट के लिए पासवर्ड को मांग रहा है और जैसे यहाँ पर यूज़र अपना कोई भी पासवर्ड डालता है तो ये टूल उस पासवर्ड को जो हमने हैंड से कैप्चर किया है उससे वेरीफाई करेगा। यदि यहाँ पर पासवर्ड मैच नहीं होता तो यहाँ पर शो हो जाएगा कि ये रॉन्ग पासवर्ड है और ये अटैक भी कंटिन्यू रहेगा। यदि यूज़र इसको बंद कर देता है और कोई भी website को वापस ओपन करने की कोशिश करेगा तो यहाँ पर नेट तो वर्क नहीं करेगा और ये विंडो बार बार आती रहेगी। और जैसे ही यूज़र यहाँ पर अपने wifi का करेक्ट पासवर्ड एंटर करेगा तो यहाँ पर ये पूरा अटैक स्टॉप हो जाएगा। ये उस पासवर्ड को कैप्चर कर लेगा Handshake से वेरीफाई करने के बाद। और आप देख सकते हैं यहाँ पर पासवर्ड वेरीफाई हो चुका है। अभी अटैक यहाँ पर स्टॉप हो चुका है। ये सारी विंडोज़ यहाँ पर ऑटोमेटिक क्लोज हो गई हैं। यहाँ पर लॉग वाली विंडो ओपन है जो कि आपको बता रही है कि उसका पासवर्ड कहाँ पर सेव हुआ है। तो ये पासवर्ड भी आपको fluxion फोल्डर के अंदर ही मिल जाएगा। इसके लिए आप जाइए अटैक्स पर, कैप्टिव पोर्टल पर, उसके बाद ओपन कीजिए नेट लॉग फोल्डर को। तो यहाँ पर जो भी पासवर्ड कैप्चर हुए हैं वो आपको टारगेट के हिसाब से मिल जाएंगे और आप देख सकते हैं यहाँ पर पासवर्ड कैप्चर हो चुका है। तो इस तरह से यहाँ पर अभी fluxion टूल वर्क करता है। तो आपने देखा ये कितना पावरफुल टूल है, इसकी मदद से किस तरह से wifi इसको हैक किया जा सकता है। तो बताइए दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मैंने आपकी रिक्वेस्ट पर काफ़ी रिस्क लेके ये वीडियो बनाया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा।
और यदि आपका ethical hacking और cyber security में इंटरेस्ट है तो आप मेरे साइबर ट्यूब डॉट नेट की website पर इन वीडियोज़ को ज्वाइन कर सकते हैं। आपको यहाँ पर प्रैक्टिकली काफ़ी कुछ जानने को मिलेगा। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह की बेहतरीन जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करके जरूर रखिएगा ताकि यहाँ पर मेरी कोई भी नई वीडियो आए वो मिस ना हो पाए। तो अभी के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा, जल्दी ही मुलाकात होगी किसी नए वीडियो के अंदर। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।